नमस्कार दोस्तों, पॉलिटिकल साइंस विथ आशीष में आपका स्वागत है। आज के इस नए वीडियो में हमें समझेंगे कि राष्ट्रीय एकीकरण का क्या अर्थ है, राष्ट्रीय एकीकरण की क्या चुनौतियां हैं एवं राष्ट्रीय एकीकरण में उत्पन्न होने वाली चुनौतियां की चुनौतियों की क्या सॉल्यूशन है, उसका क्या निराकरण है, कैसे उसे हम खत्म कर सकते हैं चुनौतियों को। तो सबसे पहले जिसके इंग्लिश में बोल सकते हैं नेशनल इंटीग्रेशन, इंटीग्रेट होना मतलब देश की सभी जनता एकजुट हो, एक दूसरे के बंधन में बंधी रहे, एक दूसरे के साथ हृदय से एक दूसरे से जुड़ी रहे, उसे राष्ट्रीय एकीकरण कहा जाता है। तो नेशनल इंटीग्रेशन, इस इंटीग्रेशन में कौन-कौन सी बाधाएं आती है एवं इसके सॉल्यूशन। तो समझते हैं सबसे पहले राष्ट्रीय एकीकरण का क्या अर्थ है, इसके बाद ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, इसके बाद इसकी चुनौतियां एवं निराकरण, एक एक करके सबको समझते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, राष्ट्रीय एकीकरण का अर्थ से तात्पर्य यह है, से अर्थ यह है कि राष्ट्र के प्रति उन देश की वासियों की, उस राष्ट्र के वासियों की एक ऐसी भावनात्मक रूप जिस भावना से वे देश के सभी लोग आपस में एक दूसरे से बंध जाते हैं, आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि 1922 और 1933 में जब फांसीवाद और नाजीवाद का उदय हुआ इटली और जर्मनी में, उस समय कैसे उस देश की जनता, उस देश की जनता जो है वो राष्ट्रीय एकत्व में, राष्ट्रीय भावना में बहकर पूरी जनता देश को एक सशक्त देश बनाने के राह पे चल पड़ी थी। मतलब उस देश की तमाम जनता एक दूसरे से एकजुट हो गई थी। जैसे अगर हम भारत की ही बात करें तो भारत में कभी भी अगर किसी, मान लीजिए पाकिस्तान अभी कोई अटैक करता है या चाइना कभी अटैक करता है, तो हम तमाम देशवासियों, तमाम देशवासी जो हैं वो अपनी सेना के प्रति खड़े हो जाते हैं। उस समय हम ये नहीं देखते हैं कि हम हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, हम ऊंची जाति के हैं या नीची जाति के हैं, हम अमीर हैं या गरीब हैं। मतलब हर वर्ग की एक ऐसी भावना जो देश के प्रति हो, जो देश के प्रति समर्पित हो, उसे राष्ट्रीय एकीकरण का नाम से जानते हैं। दोस्तों, अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत की जो सभ्यता है, जो संस्कृति है, जो परंपरा है, वो कई हजार वर्ष पुरानी है। जैसा कि हम देख रहे हैं, देख सकते हैं कि हम कौटिल्य से लेकर आज तक हमारी परंपरा कौटिल्य के भी कई वर्षों, कई हजार वर्षों, कई सौ वर्षों पुराने से चली आ रही है और उस समय से हमारी सभ्यता परंपरा आज तक कायम है। हम वर्षों की गुलामी के बाद भी दिल्ली सल्तनत, मुगल सल्तनत के बाद में फिर अंग्रेजों की गुलामी के बाद भी हम आज इस काबिल हैं कि हम अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति को बचाने में, इससे संरक्षित करने में हम सफल हुए हैं। मतलब हम भारतीयों की सबसे खास बात यह है कि हम भारतीय जो है अपने संस्कृति, अपनी सभ्यता, अपनी परंपरा को लेकर इतने अडिग हैं, इतने सुचारू हैं, इतने सही हैं कि हम अपनी परंपरा, सभ्यता को किसी भी हाल में खोना नहीं चाहते हैं। अब आगे देखते हैं कि राष्ट्रीय एकीकरण को कैसे बनाया जा सकता है एवं इसके उद्भव कैसे होती है। दोस्तों, राजनीतिक विचारकों के द्वारा राष्ट्र के प्रति एकता, राष्ट्र के प्रति एकीकरण की भावना को उत्पन्न करने के लिए मुख्यतः चार बिंदु बताए गए हैं। ठीक है, वो कौन-कौन से हैं ध्यान से समझते हैं। सबसे पहला है कि एक जैसा ऐतिहासिक विचार, मतलब कोई एक ऐसा कंट्री जिसके अगर इतिहास एक जैसे हो, इस देश में ऐसी परिस्थिति होने पर अवश्य ही उस देश की जनता एक जैसी भावना में बंधी रहेगी। एक उदाहरण के तौर पर लेते हैं, अगर कोई एक ऐसा देश है जहां पर पूरब से दस लोग, पश्चिम से दस लोग, दक्षिण से दस लोग, मतलब अलग-अलग देशों से अगर दोस्त लोग आकर रहे हैं, चूंकि ये तीनों के फिर अलग-अलग संस्कृति, अलग धर्म, अलग परंपरा रहेगी, तो ये कभी भी एक दूसरे से एक जैसी भावना में नहीं बन सकते। एक जैसा एकीकरण, एक जैसा राष्ट्रीय भावना इसमें नहीं उत्पन्न हो सकता। इसलिए आवश्यक है कि राष्ट्रीय एकीकरण की स्थापना के लिए हमारे देश में एक ऐतिहासिक विचार स्पष्ट ही होने चाहिए। अब इसके बाद अगर हम सांस्कृतिक चेतना की बात करें, मतलब उस देश की तमाम जनता की जो संस्कृति हो, जो परंपरा हो, वो एक जैसी हो, तब उस देश की एकीकरण, उस देश में राष्ट्रीयता की भावना एकदम सुदृढ़ होगी। जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि जर्मनी में नाजीवाद के समय, उस समय एक नस्ल के लोग, एक तरह के नस्ल के लोग एकजुट हो गए थे और वो सारे लोग देश को सफल बनाने में, देश को शक्तिशाली बनाने में अपना जीव जान लगा दिया था। इस तरह से देख सकते हैं कि राष्ट्रीय एकीकरण मतलब देश को एकजुटता में बांधने के लिए एक जैसी सांस्कृतिक चेतना का होना भी बहुत आवश्यक है। इन सबों से महत्वपूर्ण एक है कि कभी भी राष्ट्रीय चेतना के लिए सबसे जरूरी है कि उस राष्ट्र की एक सीमाबद्ध इकाई होनी चाहिए, मतलब उस देश की जो सीमा है वो फिक्स होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई देश है जिसकी कोई सीमा ही ना हो तब फिर तो वो देश कहलाएगा भी नहीं। तो उस देश की सीमाबद्ध इकाई मतलब उस देश का अपना बाउंड्री, अपना एक निश्चित क्षेत्रफल होना आवश्यक है। इन सबों से क्या होगा, उस देश की तमाम जनता जो है वो अपनत्व की भावना में अपने जैसे, मतलब जिस तरह से एक पिता अपने बेटे से अपनत्व की भावना में बहता है, बंधता है, उसी तरह से उस देश की शासक के प्रति, उस देश के प्रति, उस देश की तमाम जनता उससे बंधी रहेगी।
इससे क्या होगा, उस देश की राष्ट्रीय भावना अवश्य ही उत्पन्न होगी। तो हम अगर भारत की बात करें तो भारत एक अनमोल सा देश है, क्योंकि हम भारत की बात करें तो भारत को अक्सर विविधता में एकता के देश कहा जाता है। दोस्तों, भारत को विविधता में एकता के देश कहा जाता है, यानी कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी का नाम आपने तो सुना ही होगा। इसका अर्थ यह है कि भारत एक ऐसा देश है जहां पर अनेक तरह की जाति, अनेक तरह के वर्ग, अनेक तरह के धर्म, अनेक तरह के भाषा बोलने वाले बहुरंगी, मतलब अनेक रंगों के यहाँ पर लोग रहते हैं। इस तरह से कह सकते हैं भारत का ऐतिहासिक विचार कहीं ना कहीं एक जैसी है, लेकिन भारत में सांस्कृतिक विविधता बहुत ज़्यादा है। अगर भारत की भ्रमण उत्तर से लेकर दक्षिण तक और पूरब से लेकर पश्चिम तक करेंगे तो आपको लगभग कई सौ सांस्कृतिक विविधता अवश्य ही मिल जाएगी। तो इस तरह से कह सकते हैं कि हमारा भारत जो है वो विविधता में एकता के देश होते हुए भी आज राष्ट्र के प्रति सभी की भावना एक जैसी होती है। मतलब हमारे देश में एकीकरण की भावना, राष्ट्रवादिता की भावना एक जैसी जरूर है। लेकिन हाँ, ये भी बात सही है कि हमारे देश में जरूर कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर समय-समय पर राष्ट्रीय एकीकरण की भावना में फूट जरूर होती रही है। मतलब कुछ कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिससे राष्ट्रीय एकीकरण की भावना समय समय पर कमजोर अवश्य होती रही है। तो अब हम लोग उन सारे मुद्दों को देखते हैं, आप ध्यान से देखिए। दोस्तों, तो अगर हम भारत की एकीकरण में उत्पन्न होने वाली चुनौतियां, बाधाओं बाधाओं की बात करें तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो होता है वो जाति एवं संप्रदाय है। क्योंकि हम ये जानते हैं कि एक ही धर्म के लोग के अनेक जातियां आपस में हमेशा लड़ते रहते हैं। अगर हम बात करें हिंदू की ही, तो हिंदू में मुख्यतः चार वर्ण है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये चारों में हमेशा खास करके ऊंची जाति एवं नीची जाति में कभी भी एकीकरण की भावना, कभी अपनत्व की भावना देखने को नहीं मिलती है। तो इसका मतलब कहने का अर्थ यह है कि लोगों में छोटी-छोटी बातों में आपसी फूट अवश्य रूप से देखने को मिलती है, जिससे अंतरजातीय विवाद, मतलब एक जाति दूसरे जाति से अक्सर एक दूसरे से लड़ते हुए दिखाई देते हैं। जैसे अगर हम किसी भी जाति का एग्जाम्पल लें, वो लेना सही नहीं है, तो जातिगत भेदभाव देखने को अवश्य तौर पर मिलती है। दूसरी ओर अगर हम सांप्रदायिक विवाद को देखें, संप्रदाय का मतलब अर्थ है यहाँ पे विशेष धर्म। जैसे अगर हम देख सकते हैं कि ब्रिटिश के आने से पहले हम हिंदू मुस्लिम एक जैसे एकजुट होकर अवश्य रूप से रहते थे, लेकिन जब लॉर्ड कर्जन भारत में आए, उन्होंने 1905-6 में बंगाल विभाजन के समय जो फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई, उससे अवश्य रूप में भारत की हिंदू, भारत के मुस्लिम आपस में लड़ना, आपस में मनमुटाव अवश्य ही शुरू हो गया। तो इसका फायदा जो है वो डायरेक्ट तौर पे अंग्रेज उठाएँ, लेकिन उसका हानि आज भी हमें कहीं ना कहीं अपने देश, आज़ाद देश भारत में देखने को अवश्य तौर पे मिलती है। साथ ही में जो तीसरी सबसे बड़ी चुनौती है वो है अल्पसंख्यकों का सवाल। जैसे अगर हम देख सकते हैं, अल्पसंख्यक मतलब क्या, देश में एक ऐसा वर्ग जितनी जिसकी संख्या एक दूसरे वर्ग से कम है। जैसे अगर हम बात करें तो देश में एससी, एसटी, ओबीसी जो वर्ग है, इनको कहीं ना कहीं आरक्षण प्रदान की जाती है। अल्पसंख्यक वर्ग को अपने स्तर से अच्छे स्तर तक लाने के लिए, उसे ऊंचाने, ऊँचा मतलब उनको ऊपर उठाने के लिए। तो इन बातों को लेकर अवश्य तौर पे अल्पसंख्यकों के प्रति अल्पसंख्यक एवं बहुसंख्यक में आपसी मनमुटाव देखने को मिलता है। तो इस ये सब क्या है? ये सब एक्चुअली देश की आंतरिक छोटी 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 कमियाँ हैं, जिसके वजह से देश में आंतरिक मनमुटाव अवश्य रूप से देखने को मिलती है। इसके बाद जो एक कॉमन सी है वो है आर्थिक विषमता। देश में ऐसा देखा जाता है कि अमीर वर्ग और गरीब वर्ग के बीच में फासला बढ़ते रहा है। जैसे अगर हम अभी बात करें तो लॉकडाउन में बहुत सारे लोगों के घर से खाना तक खत्म हो गया, उन्हें खाना तक नहीं मिला। इससे क्या हुआ, लोग गरीब होते गए। अब गरीब कब खुश होंगे? जब इनको भोजन मिलेगा, और अमीर को तो भोजन है ही। तो इस तरह से चूँकि गरीबों के पास भोजन नहीं है, इसलिए इनका मनमुटाव, इनकी असंतोष भावना अवश्य ही जगी, जो कि कहीं ना कहीं आर्थिक विषमता के कारण थी। इसके बाद जो है वो भाषाई विवाद, इसको समझते हैं। आपने आंध्र प्रदेश का नाम तो सुना ही होगा। आंध्र प्रदेश देश का एक ऐसा पहला राज्य है जिसका गठन भाषाई विवाद के आधार पर हुआ। मतलब एक कह सकते हैं कि देश में कई वर्ग ऐसे हैं जो अपने भाषा को लेकर कट्टर हैं, कई वर्ग ऐसे हैं जो जिनका भाषा एक जैसा है, तो वो अपने भाषा के आधार पे अपना एक अलग अलग समूह गठित करके वह अलग अलग राज्य की मांग करने लगे हैं। तो इस वजह से भी देश की आंतरिक एकीकरण वो कमजोर पड़ती दिखाई देती है। मतलब भाषिक भाषाई विवाद जो है वो एक ज्वलंत मुद्दा है। इसके बाद जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स नेता के द्वारा जो भ्रष्टाचार किए जाते हैं, उस भ्रष्टाचार से कहीं ना कहीं हमारे नीचे तबके के लोग, हमारे गरीब भाई लोग अवश्य ही देश की शासन प्रणाली से नाखुश होते हैं। क्योंकि हम सब जानते हैं कि अगर हमें कोई भी काम करवाना हो, हमें जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र या कोई भी बैंक का काम हो या कहीं भी जाते हैं, तो उस समय हमारा आसानी से काम नहीं हो पाता, लेकिन अगर वहीं पे हम लोग थोड़ा सा सौ पचास हजार दे देते हैं तो अवश्य रूप से हमारा काम हो जाता है। तो इस तरह से जो भ्रष्टाचार की भावना है वो नीचे तबके के लोग को अवश्य ही अवश्य ही नाखुश करती है, जिससे देश की एकीकरण की भावना में अवश्य ही एक कमजोरी उत्पन्न होती है। इसके बाद अगर बात करें राजनीतिक पार्टियां, तो ये सबों का जड़ अगर देखा जाए तो मुख्यतः राजनीतिक पार्टियां हैं। राजनीतिक पार्टियां एक ऐसी देश की संस्था है जो देश के छोटे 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 वर्गों को आपस में लड़वा कर और अपना फायदा निकालना चाहती है, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि अगर दो राजनीतिक दल आपस में खड़े हैं तो हमेशा एक दूसरे की बुराई ही करते हैं, एक दूसरे की कभी अच्छी बातों की बात ही नहीं करते हैं। इससे क्या होता है, देश की जनता के मन में दूसरे राजनीतिक दल के प्रति असंतोष, मनमुटाव एवं मानसिक विकृति के तौर पे बुरा स्वभाव, मतलब बुरा विचार दूसरे पार्टी के पर उत्पन्न होता है। इस तरह से ये कह सकते हैं कि राजनीतिक पार्टियां जो है वो देश की एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अवश्य तौर पर निभा सकती है, लेकिन ये सीट के लालच में, अपने गद्दी के लालच में देश की जनता को आपस में बांटती है, इनसे आपसी वोट लेने के लिए आपस में लड़वाती है एवं राष्ट्रीय एकीकरण में चुनौती उत्पन्न करती है। तो इस तरह से देख सकते हैं कि राष्ट्रीय एकीकरण में जो मुख्यतः चुनौतियां हैं वो जाति के आधार पे है, संप्रदाय के आधार पे है, अल्पसंख्यक के आधार पे है, आर्थिक विषमता के आधार पे है, भाषिक विवाद के आधार पे है, भ्रष्टाचार के आधार पे है एवं राजनीतिक पार्टियां के आधार पे है। अब हम समझते हैं कि आखिर इन सबों का क्या निपटारा हो सकता है, आखिर इन सारी चुनौतियों को हम कैसे खत्म कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों। तो राष्ट्रीय एकीकरण की चुनौतियों में अगर निराकरण, मतलब इन चुनौतियों के सॉल्यूशन के बारे में बात करें तो मुख्यतः हम कुछ कुछ बिंदुओं को देखते हैं जो आवश्यक तौर पे लागू होते हैं एवं सही प्रतीत होते हैं। सबसे पहला है शासन प्रणाली में सभी वर्गों की सहभागिता। इसका कहने का मतलब यह है कि मान लेते हैं अभी केंद्र में बीजेपी की गवर्नमेंट है, अगर बीजेपी की गवर्नमेंट में किसी खास वर्ग को, किसी खास बहुसंख्यक वर्ग को ही सारे पद दे दिए जाएं, सारे मंत्री बना दिए जाएं, तो क्या अल्पसंख्यक वर्ग उससे नाखुश नहीं होंगे? अवश्य होंगे। तो ऐसी देश में ऐसी शासन व्यवस्था होनी चाहिए, देश में ऐसी सरकार होनी चाहिए जिसमें अल्पसंख्यकों के साथ साथ बहुसंख्यकों को भी, मतलब देश की तमाम जनता में सभी में से उनका प्रतिनिधित्व प्रदान किया जाए, मतलब सभी को देश की शासन व्यवस्था में भागीदारी करने का उचित मौका मिले। अगर ऐसा होगा तो जरूरी है, ये आवश्यक है कि देश में जो असंतोष की भावना है वो अवश्य तौर पे घटेगी। दूसरी बात है शिक्षा जगत में क्रांति। जैसे बोलते हैं ना, शिक्षा एक ऐसी चीज है जो आपको मानसिक रूप से विद्वान बनाती है, मानसिक रूप से आपको अमीर बनाती है। अगर आपके पास शिक्षा है तो आप जिंदगी में कभी भी कमजोर बनकर दबकर नहीं रह सकते। तो शिक्षा जगत में क्रांति का मतलब यह है कि अगर शिक्षा सभी को मिले तो इससे एक सशक्त समाज की स्थापना होगी। इससे लोगों में विचार की भावना, लोगों में सहभाग, सहभागी बनने की भावना का अवश्य ही निर्माण होगा। तो इससे बोल सकते हैं कि शिक्षा जगत में क्रांति से एक सशक्त समाज का निर्माण होगा, जिससे लोग अपने अधिकार एवं कर्तव्य को अवश्य रूप से समझेंगे और इससे वे अपने हक के लिए खुलकर आवाज उठाएँगे। इसके बाद जो महत्वपूर्ण है वह है स्वस्थ लोकमत। मतलब राष्ट्रीय निराकरण में, राष्ट्रीय एकीकरण की चुनौतियों के निराकरण में हमारा शासन प्रणाली में सभी को भागीदारी होनी चाहिए। शिक्षा जगत में क्रांति, सभी को उचित शिक्षा अवश्य प्राप्त होनी चाहिए, सभी को अधिकार एवं कर्तव्यों की उचित जानकारी अवश्य तौर पे होनी चाहिए। इसके बाद है स्वास्थ्य लोकमत का निर्माण। इसका अर्थ क्या है? जैसे मान लेते हैं देश में अगर चुनाव हुआ और आपको ये पता चल गया कि इस चुनाव में धांधली हुई है, इस चुनाव में विशेष कोई राजनीतिक दल वो पूरी वोट पे कब्जा करके अपना वोट डलवाई है, तो क्या आप इसके शासक से संतुष्ट होंगे? बिल्कुल नहीं। तो इसके लिए आवश्यक क्या है कि जो हमारी निर्वाचन आयोग है वो पूरी तरह से पारदर्शी होने के साथ साथ पूरी तरह से स्वस्थ हो, वो राजनीतिक दल के अधीन ना हो, वह पूरी तरह से स्वतंत्र हो। कहने का मतलब यह है कि हम अगर वोट दे रहे हैं, हम अपने शासक को चुन रहे हैं, तो उसके प्रति हम अपना विश्वास खुले तौर पे रख सकें। तो अगर स्वस्थ लोकमत का निर्माण होता है तो आवश्यक रूप से हमारे देश में एकीकरण की भावना बढ़ेगी, सरकार के प्रति विश्वास की भावना बढ़ेगी। इसके बाद है धार्मिक सहिष्णुता। अक्सर ये देखा जाता है कि हमारे देश में जो धार्मिक लोग हैं, मतलब कहने का अर्थ यह है कि कभी हिंदू मुस्लिम में आपस में मनमुटाव अवश्य तौर पे देखने को मिलती है विशेष परिस्थितियों में। तो अगर हम धर्म के प्रति सहिष्णु हों, धर्म के प्रति एक दूसरे से हाथ मिलाएं, एक दूसरे की भावनाओं को समझें, एक दूसरे की सम्मान करें, तो अवश्य रूप से हम सारे लोग एकजुट हो सकते हैं, हम सारे लोग एक सशक्त भारत का निर्माण कर सकते हैं। इसके बाद जो महत्वपूर्ण है वो है सांस्कृतिक आदान प्रदान। इसका कहने का मतलब यह है कि दो भाई हैं, मान लीजिए दो भाई हैं, दोनों का मतलब ये एक गांव वाले भाई हैं और दोनों का संस्कृति अलग-अलग है। ये अपना, इनका अपना कल्चर धोती कुर्ता पहनने का है, इत, इत, इनका अपना कल्चर जीन्स टी शर्ट पहनने का है। तो ये अपने पहनावे ओढ़ावे में कभी अपने एक अपनत्व की भावना नहीं रखेंगे। तो हो क्या सकता है, हम इनकी भी सम्मान करेंगे, इनकी भी सम्मान करेंगे। अगर ये दोनों अपनी अपनी कल्चर का एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करेंगे, एक दूसरे के साथ मिलकर चलेंगे, तो अवश्य रूप से ये दोनों आपसी सहयोग के साथ आपसी अपनत्व की भावना को बढ़ा सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर हम अपने समाज में संस्कृति का आदान प्रदान करेंगे तो इससे हमारे अंदर भाईचारा की भावना बढ़ेगी, जिससे डायरेक्ट रूप से हमारे देश की एकीकरण, देश की इंटीग्रिटी, देश की एकता की भावना बढ़ेगी। इसके बाद यह है सांप्रदायिक सद्भाव। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि देश में तमाम लोग आपस में एक दूसरे से भाई भाई के रूप में रहें, एक दूसरे का सम्मान करें, एक दूसरे की चीजों को सम्मान करें। इससे क्या होगा, देश में समाज मजबूत होगा, समाज के मजबूत होने से हमारा राष्ट्र मजबूत होगा और राष्ट्र के मजबूत होने से हम विश्व का प्रतिनिधित्व अवश्य रूप से कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आई होगी। तब तक फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।